धरने पर बैठे पहलवानों के मामले में अन्य राज्यों के स्पोर्ट्स फेडरेशन ने आखिर क्यों साध रखी है चुप्पी? ये मामला जहां कोर्ट में पहुंच चुका है, वहीं भारतीय कुश्ती महासंघ भी दो हिस्सों में बढ़ती नजर आ रही है। इस बात की भी चर्चा हो रही है कि ये मुद्दा खिलाड़ियों का होने के बजाय राजनीतिक और हरियाणा बनाम उत्तर प्रदेश बन गया है। नमस्कार, मैं हूं लता सिंह और आप देख रहे हैं Reporter Ji. दरअसल jantarmantar पर बैठे खिलाड़ी पहलवानों ने बृजभूषण शरण सिंह के मामले में दो एफआईआर दर्ज कराई है और अब एडिशनल चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के सामने तुरंत जांच को लेकर याचिका डाली है। इस बीच बुधवार को एक नाबालिग महिला पहलवान ने सीआरपीसी के सेक्शन 164 के तहत मजिस्ट्रेट के सामने अपना बयान दर्ज कराया। वहीं दिल्ली पुलिस का कहना है कि कुश्ती खिलाड़ियों की शिकायत पर रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह का बयान दर्ज किया गया है और उनसे कुछ जरूरी दस्तावेज भी मांगे गए हैं। इस मामले की जांच के लिए स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम का भी गठन कर दिया गया है। jantarmantar पर बैठे इन खिलाड़ियों के समर्थन में अब दिग्गज खिलाड़ी भी आ गए हैं। निशानेबाज अभिनव बिंद्रा, टेनिस खिलाड़ी सानिया मिर्जा, मुक्केबाज विजेंद्र कुमार और पूर्व क्रिकेटर कपिल देव भी ट्वीट कर चुके हैं। कपिल देव ने ट्वीट किया था कि क्या इन्हें कभी इंसाफ मिल पाएगा। वहीं टेनिस खिलाड़ी सानिया मिर्जा ने ट्वीट किया था कि एक खिलाड़ी से ज्यादा एक महिला के रूप में यह देखना बहुत मुश्किल है। उन्होंने हमारे देश का नाम रोशन किया है और हम सभी ने उसका जश्न भी मनाया है। अगर आपने ऐसा किया है तो आपको उनके साथ इस मुश्किल समय में भी खड़ा होना चाहिए। यह बेहद संवेदनशील मामला है और गंभीर आरोप हैं। बहस इस बात पर भी हो रही है कि हरियाणा से आए इन पहलवानों के मामले में अन्य राज्य के कुश्ती खिलाड़ी क्यों चुप्पी साधे हुए हैं। स्पोर्ट्स स्टार में एडिटोरियल कंसल्टेंट विजय लोकपल्ली के अनुसार यौन शोषण की बात खुलकर कहना आसान नहीं है और jantarmantar पर जिस तरह से खिलाड़ी बैठे हैं वह बहुत ही हिम्मत का काम है। इसे मैं आंदोलन कहूँगा। हालांकि इसे राजनीतिक कहा जा रहा है, लेकिन आम जनता और किसान इसे समर्थन कर रहे हैं, तो यह कैसे कहा जा सकता है। हाल ही में टेबल टेनिस खिलाड़ी मनिका बत्रा के नेशनल कैंप न जाने पर उन्हें एशियन चैंपियनशिप में शामिल नहीं किया गया था, जिसके बाद उन्होंने table tennis federation of India के खिलाफ कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया और जीत भी हासिल की। उत्तर प्रदेश कुश्ती संघ के महासचिव प्रेम मिश्रा कहते हैं कि बृजभूषण सिंह के खिलाफ जो हो रहा है प्रदर्शन, यह गलत है, क्योंकि वे हर खिलाड़ी की मदद करते हैं। उन्होंने बताया कि उनका एक कॉलेज है जहां हजारों की संख्या में लड़कियां पढ़ती हैं। वहीं कुश्ती में यूपी की भी कई लड़कियां हैं, लेकिन किसी ने ऐसा आरोप नहीं लगाया है। ये एक इंसान को बदनाम करने की कोशिश हो रही है। jantarmantar पर बैठी महिला कुश्ती खिलाड़ी का सपोर्ट करने हरियाणा के अन्य पहलवान अब तक क्यों नहीं आ रहे हैं?
मिश्रा ने यह भी बताया कि पहले खिलाड़ी इंडियन टीम में चयन के लिए होने वाले कैंप में आने के बजाय सीधे ट्रायल देते थे, लेकिन बृजभूषण सिंह को लगा कि इससे अच्छे खिलाड़ियों को मौका नहीं मिल पाता है। वे कहते हैं, मान लीजिए कोई खिलाड़ी कुश्ती में पैंसठ किलोग्राम वजन वर्ग के में ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर जाता है, तो इस खिलाड़ी को इसी वजन वर्ग में नेशनल स्तर पर जो खिलाड़ी जीता है उससे मुकाबला करना होगा। अगर ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया हुआ खिलाड़ी इसमें हार जाता है तो उसे पंद्रह दिन बाद फिर से ट्रायल के लिए मौका दिया जाएगा। इस ट्रायल में जीत के बाद ही ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया हुआ खिलाड़ी टीम इंडिया में शामिल हो पाएगा। मिश्रा सीधे सवाल पूछते हैं, क्या यह नाजायज प्रक्रिया है? क्या प्रतिभा के हिसाब से खिलाड़ियों को मौका देना या नियम बनाना गलत है? उनका दावा है कि विरोध कर रहे खिलाड़ियों की नाराजगी इसी बात से है। वहीं मेलबर्न में हुई कॉमनवेल्थ रेसलिंग चैंपियनशिप में रजत पदक जीतकर आने वाले वरुण कुमार कहते हैं कि वो 2007 से कुश्ती से जुड़े हुए हैं। वे बताते हैं कि बृजभूषण सिंह ने कैंपों में अनुशासन पर जोर दिया है और कई बार कार्रवाई भी की है जो इन खिलाड़ियों को पसंद नहीं आ रही है। स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के दो बड़े सेंटर हैं, एक सोनीपत और दूसरा लखनऊ। महिलाओं के लिए लखनऊ सेंटर है तो सोनीपत लड़कों के लिए है। वरुण कुमार ने आगे बताया कि इन पहलवानों की इस बात को लेकर भी नाराजगी थी कि सेंटर अलग-अलग क्यों किया जा रहा है, और ऐसा करने का कारण ये था कि सोनीपत में हम सब एक साथ अभ्यास करते थे और उसी दौरान अनुशासन की कमियां नजर आईं और कुश्ती पर भी असर पड़ने लगा। इसी के बाद बृजभूषण ने महिला और पुरुष खिलाड़ियों के सेंटरों में बदलाव लेने का फैसला किया। वरुण आगे बताते हैं कि पहले कुश्ती में राष्ट्रीय प्रतियोगिताएं नहीं होती थी, लेकिन बृजभूषण सिंह ने इसकी शुरुआत की है कि खिलाड़ियों को हर प्रकार की सुविधा भी दी जाने लगी और केवल फोकस स्पोर्ट्स पर करने को कहा गया। एक महिला कुश्ती खिलाड़ी का कहना है कि इस मामले में एफआईआर दर्ज हो चुकी है और अब ये खिलाड़ी कह रहे हैं कि गिरफ्तारी होनी चाहिए। उनका कहना है कि एशियन गेम्स आने वाले हैं और ऐसे में इन खिलाड़ियों को अब आगे की कार्रवाई का इंतजार करना चाहिए और अपने गेम पर फोकस करना चाहिए। हालांकि विनेश फोगाट पहले ही साफ कर चुकी हैं कि हम पहलवानी कैसे कर सकते हैं अगर बृजभूषण शरण सिंह बाहर है। हमने आवाज़ उठाई है ना, हमारे परिवार इतने परेशान हैं, उन पर भी जो एक्ट लगे हैं उनकी गिरफ्तारी क्यों नहीं हो रही है? अगर उसकी जगह कोई आम इंसान होता तो क्या उसकी गिरफ्तारी नहीं होती? जहां तक बात देश की दूसरी बड़ी रेसलिंग फेडरेशंस की है तो कुछ का मानना है कि यह एक कानूनी मामला है और इसे राजनीतिक रंग दिया जा रहा है, तो कुछ इस पर खामोशी बरतना ही सही समझ रहे हैं। आइए अब आपको बताते हैं कि अन्य राज्यों की फेडरेशंस का क्या है कहना इस पूरे विवाद पर।
चंडीगढ़ यूटी रेसलिंग एसोसिएशन के राजेश शर्मा कहते हैं कि वे इस मामले में कोर्ट के फैसले का इंतजार करेंगे। वहीं गुजरात स्टेट रेसलिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष आईडी नानावटी कहते हैं कि हरियाणा के खिलाड़ी काफ़ी मजबूत होते हैं। वहां की राज्य सरकार अन्य राज्यों की तुलना में अपने खिलाड़ियों को काफ़ी सुविधाएं भी देती है। हरियाणा चाहता है कि रेसलिंग फेडरेशन का पद उसे मिले, क्योंकि वहीं से कुश्ती के ज़्यादातर खिलाड़ी आते हैं। बृजभूषण का कार्यकाल तो खत्म ही हो रहा है, चुनाव होंगे और कोई ना कोई जीतेगा, तो ये लोग चुनाव क्यों नहीं लड़ते? कोई रोक नहीं रहा है, लेकिन ऐसे सस्ते आरोप नहीं लगाने चाहिए। वहीं छत्तीसगढ़ रेसलिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष जगन्नाथ यादव का कहना है कि यह एक राजनीतिक मुद्दा बन गया है, लेकिन पिछले पाँच सालों में कुश्ती में कई सुधार हुए हैं जिसे नकारा नहीं जा सकता। उनका कहना है कि यह कोर्ट का मामला है और इसमें उन्हें या राज्य के खिलाड़ियों के बोलने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जांच अभी चल रही है। हिमाचल प्रदेश रेसलिंग एसोसिएशन के महासचिव जगदीश के अनुसार इस खबर के आते ही उन्होंने एसोसिएशन में शामिल सभी लड़कियों से बात की, लेकिन उन्होंने किसी भी प्रकार के यौन उत्पीड़न से इनकार किया है। वे कहते हैं कि इस मुद्दे के बाद अब पेरेंट्स भी बहुत डरे हुए हैं कि कहीं उनके बच्चे के साथ कुछ गलत ना हो जाए। हालांकि यह राजनीतिक मुद्दा है और अब आप ही सोचिए, सरकारी जांच कमेटी में बबीता थी और वह कहती हैं कि जांच रिपोर्ट के बाद बबीता से ज़बरदस्ती हस्ताक्षर कराए गए हैं। ये बताइए कि यह कैसे संभव है? ये सारी बातें गोलमोल नज़र आ रही हैं। बहरहाल इस मुद्दे में क्या सच और क्या झूठ, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। फिलहाल इतना तय है कि पहलवान अपनी इस लंबी जंग के लिए तैयार हैं। आज की रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.